नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम देवराज वार्ष्णेय है और आप सभी का स्वागत है the daily price action show with Chartmojo में। दोस्तों, तो आज के दिन हमने Nifty पे एज सच कोई बड़ा मूवमेंट नहीं देखा, बट एक छोटे दायरे में काफ़ी वोलेटाइल था आज के दिन Nifty. और जो कल हमने एनालिसिस किया था Nifty के ऊपर, वही सेम एनालिसिस हम कल के लिए भी लेके जाएंगे, because as such कोई नया डेटा नहीं मिला है। एंड डेफिनेटली आज का कैंडल अगेन एक ग्रीन कैंडल है और जहाँ पे हल्का सा गैप डाउन ओपनिंग हुआ था Nifty पे, अगेन एक पॉजिटिव क्लोजिंग हमें देते हुए दिखाई दिया। सो ये थोड़ा हमारे कन्विक्शन को और एड अप कर रहा है। और फिलहाल के लिए एज सच डाउन साइड का जो व्यू है वो जो हमें प्रीवियस डे के कैंडल का जो लो है उसके बाद ही थोड़ा सा इनिशिएट होगा, that too very negative, very slight. तो दोस्तों कल के सेशन में फिर से रिपीट कर दूं, अभी एनालिसिस कल के लिए हमें क्या करना होगा। सेवनटीन सेवन ट्वेंटी के ऊपर अगर market जाता है हमें वो टाइम पे हमें ये फॉलिंग रेजिस्टेंस लाइन के ऊपर जाता हुआ दिखाई देगा market. वो टाइम पे एक स्मॉल एसएल लेके एक अटेम्प्ट किया जा सकता है फॉर सेवनटीन एट हंड्रेड एंड सेवनटीन एट फिफ्टी। ये दो लेवल के लिए हम इसके अंदर प्ले आउट करेंगे। और अगर डाउनसाइड अगर किसी भी कारण से अगर नीचे ब्रीच करता है Nifty प्रीवियस डे लो को, विच इज अराउंड सेवनटीन थ्री फोर्टी, इसके नीचे अगर ये ब्रीच होता है लेवल तो एक ट्रेड इनिशिएट होता है टिल सेवनटीन टू हंड्रेड। बट ये जो ट्रेड होगा ये थोड़ा रिस्की होगा because इसके बीच में किधर भी सपोर्ट पकड़ के एक बार के लिए Nifty ऊपर आ सकता है। So one can even if someone wants to take a aggressive trade तभी ये चीज के लिए हम वर्क करेंगे, अदरवाइज किसी को सेफ खेलना है then one can only try for the upside. अब दोस्तों Bank Nifty का अगर मैं चार्ट देखता हूं तो आज हमने देखी काफी एक हमें Bank Nifty के अंदर स्ट्रेंथ देखने मिली है एंड डेफिनेटली थर्टी नाइन के के ऊपर हमें ये जाता हुआ दिखाई दिया है। अब Bank Nifty के अंदर थर्टी नाइन के के ऊपर हमें थर्टी नाइन चार सौ तक की एक जगह दिखाई देती है। अब यही सेम कल के लिए भी हम वैलिड रखेंगे और अगर कल के सेशन में थर्टी नाइन एक सौ के ऊपर जाता हुआ दिखाई दिया तो फर्स्ट हमें थर्टी नाइन चार सौ, उसके बाद दोस्तों इसके अंदर थर्टी नाइन आठ सौ तक के लेवल के लिए हम इसके अंदर प्ले आउट कर सकते हैं। तो ये दो लेवल है इंट्राडे के लिए। थर्टी नाइन चार सौ विदाउट कोई रेजिस्टेंस के हमें दिखाई दे सकता है। उसके बाद थर्टी नाइन पाँच सौ से छः सौ में हमें थोड़ा रेजिस्टेंस दिखाई देगा कल के सेशन में अगर ऊपर जाता है तो।
अब दोस्तों बेरिश पोजीशन अगर किसी को निफ-, Bank Nifty में बनानी हो तो 37,800 से पहले कोई एक, अ, एज सच रीजन नहीं मिलेगा हमें Bank Nifty के अंदर। सो वो काफ़ी, अ, नीचे है करंट लेवल से। उससे पहले मेरे को एज सच कोई सेलिंग के लिए कोई नेगेटिव पॉइंट भी नहीं मिल रहे on the price action side. So अगर कल के सेशन में हमें नीचे जाता हुआ एक बड़ा गैप डाउन ओपनिंग मिले अराउंड 38,300 और 38,500, तो एक छोटे एसएल के साथ रिवर्सल के लिए भी अटेम्प्ट किया जा सकता है। सो, अब Bank Nifty हमें Nifty के सामने आज ज़्यादा अच्छा परफॉर्म करते हुए दिखाई दिया है। तो दोस्तों कल Nifty की एक्सपायरी है और जो फेड के चेयरमैन है पॉवेल, उनका स्पीच आना है। ओके, सो इस वजह से market थोड़ा, अ, कॉशियस है, बट ये चीज़ हमें फ्राइडे को इम्पैक्ट करती हुई दिखाई देगी because ये अराउंड 7:30 टू 8 है I think so on the Indian time. So इस वजह से कल के सेशन में सिर्फ स्पेक्यूलेटिव मूव होगी फ्राइडे के लिए, तो हो सकता है थोड़ा सा चॉपीनेस या वॉलेटिलिटी बन जाए कल के सेशन में भी, जैसा आज हमें देखने मिली Nifty के अंदर। सो ये चीज़ का हमें ध्यान रखना होगा। अब दोस्तों डाउ का अगर हम चार्ट देखते हैं तो डाउ के चार्ट के ऊपर ये हल्का सा इसने अभी ब्रीच किया है 33 के, बट एक पॉसिबिलिटी है यहाँ पे ये एक सपोर्ट ले ले, because यहाँ पे इसका चेंज ऑफ पोलैरिटी का लेवल है और यहाँ पे अगर हमें एक सपोर्ट दिखाई देता है इस जोन के अंदर तो एक रिवर्सल भी बन सकती है। बट because कल जो मीटिंग का जो, अ, स्पीच है, मीटिंग के अंदर जो स्पीच होगी वो अमेरिकन टाइम के हिसाब से ही है, ओपनिंग के टाइम पे। सो एक्शन जो हमें कल के सेशन में ही अमेरिका के अंदर ज़्यादा देखने मिलेगा। सो let us सी, फिलहाल के लिए हम जो सिग्नल जो डाउ से हम ले सकते हैं वो न्यूट्रल है फिलहाल। Okay, neutral to mild negative है। Let us सी अब मीटिंग के अंदर क्या निकल के आता है और ये हमें फ्राइडे पे क्या इंपैक्ट करता है। अब ब्रेंट का अगर मैं चार्ट देखता हूं दोस्तों तो ब्रेंट के अंदर हमें एक फॉलिंग वेज से ब्रेकआउट का अटेम्प्ट मिल चुका है। आज के दिन पे हमें कंफर्मेशन भी मिल गया है। अब यहां से ये ब्रेंट 105 और 108 तक का एक लेवल दिखा सकता है। This is all factor in और ये एक न्यूट्रल ही संकेत दे रहा है फिलहाल। सो, इस वजह से इसको फिलहाल हम कंसिडर नहीं करेंगे और यहाँ से एक न्यूट्रल व्यू ही बनाएंगे। अब दोस्तों कल के सेशन के लिए हमने तीन काउंटर निकाले हैं। तीन चार्ट आइडिया में से तीनों ही लॉन्ग साइड के हैं। सबसे पहला जो चार्ट आइडिया है वो है इंडसइंड बैंक का। दोस्तों इंडसइंड बैंक का अगर चार्ट देखें तो यहाँ पे एक राइजिंग रेजिस्टेंस लाइन पे ये काउंटर बार-बार हमें फॉल करता हुआ दिखाई दिया है।
अगेन रिसेंट जो price action के डेटा बने थे इसमें एक ब्रेकआउट था, बट जो पिछले तीन दिन पहले एक सेलिंग आई उस वजह से यहाँ पे वापस से अपने लाइन के अंदर आ गया था, राइजिंग रेजिस्टेंस लाइन के अंदर आ गया था। और जो अभी हमें तेजी देखने मिल रही है बैंकिंग काउंटर्स के अंदर, खासकर जो बैंक पहले जो अर्लियर रनअप में नहीं चल पाए Bank Nifty के, वो अभी हमें तेजी दिखाते हुए दिखाई दे रहे हैं। सो उसी में से एक इंडसइंड बैंक है और ये भी एक अच्छा यहाँ पे तेजी का संकेत दे रहा है फिलहाल अब। तो दोस्तों अब ये अगर कल के सेशन के अंदर 1110 के ऊपर जाता है, 1110 के ऊपर जाता है, तो दोस्तों डेफिनेटली इसके अंदर एक लॉन्ग पोजीशन बनाई जा सकती है, जिसमें पहला हर्डल हमें 1130 पे देखने मिलेगा एंड सेकंड एक बहुत ही अच्छा गैप फिल लेवल है यहाँ पे 1180 तक हमें सेकंड जो लेवल है देखने मिल सकता है। अब दोस्तों इसके अंदर प्ले आउट करने के लिए हम 1110 का लेवल का वेट करेंगे। उसके बाद एसएल जहां पे आज ये काउंटर क्लोज हुआ है उसी लेवल पे हम लगा सकते हैं। उसके साथ ही हम फर्स्ट जो लेवल है 1130, ये अपना फर्स्ट टारगेट होगा और सेकंड 1180 होगा। और दोस्तों अगर आप आज के सेशन के अंदर आरबीएल बैंक अगर हमने देखा चार्ट, उसने गैप फिल करने के बाद वो काउंटर के अंदर हमें गैप फिल दिखा और उसके बाद एक सरप्राइज शॉर्ट कवरिंग मूव भी दिखाई दी, वहां पे काफी क्विक मूवमेंट आया। बंधन बैंक के अंदर भी हमें एक ब्रेकआउट देखने मिला है। अब इंडसइंड बैंक भी इसी कैटेगरी में है। अगर हम बैंकिंग के कैटेगरी देखते हैं तो ये सारे ही जो बैंक्स हैं ये थोड़े लेगार्ड्स हैं अपने सेक्टर के अंदर। अब शायद ये दोनों काउंटर जो लेगार्ड्स चले हैं, इंडसइंड बैंक की भी एक आशा नजर आ रही है। अब दोस्तों जो नेक्स्ट काउंटर निकल के आ रहा है वो जायडस लाइफ साइंस का है। इसके अंदर हमें एक ब्रेकआउट रीटेस्ट देखने मिला है, ओके, और यहाँ पे एक रिवर्सल के संकेत बन सकते हैं जायडस लाइफ साइंस के अंदर। अब दोस्तों यहाँ पे एक ही चीज का हमें ध्यान रखना होता है, क्योंकि फार्मा सेक्टर थोड़ा अभी इंटरेस्ट जनरेट नहीं कर रहा है, इस वजह से यहाँ पे अगर कोई भी पोजीशन बनाता है तो इसमें थोड़ा पेशेंस रखना होगा। और ये एक काउंटर में थोड़ा बाकी एज सच मैं इंट्राडे के हिसाब से ही दे रहा था, बट इसके अंदर एक पोजिशनल के हिसाब से भी व्यू बनाया जा सकता है। तो दोस्तों अगर किसी को पोजिशनल के हिसाब से व्यू बनाना है तो 370 इज द लेवल जिसके नीचे ये व्यू नेगेट हो जाएगा। 370 के नीचे अगर ये काउंटर ट्रेड करता है तो एज सच ये पैटर्न का जो रिवर्सल है ये फेल हो जाएगा। तो हमें रिस्क अपना पता चल गया 370 है। अब एंट्री कैसे बनाई जा सकती है, अगर आज के हाई के ऊपर ये जाता है, ओके, तो हमें पुल बैक का कंफर्मेशन वैसे मिल चुका है, बट 392 के ऊपर ये जाता है तो यहाँ पे एक ट्रेड इनिशिएट की जा सकती है, जिसके अंदर जो पोजिशनल के लेवल निकल के आते हैं वो आते हैं 425, ये फर्स्ट लेवल, एंड then 480, ये दो सेकंड लेवल है। अब ये टारगेट आपके प्रीवियस स्विंग हाई से निकल के आ रहे हैं। ये दोनों स्विंग हाई तक एक बार के लिए अगर ये रिवर्सल सक्सेस होता है तो एक बार ये स्विंग हाई तक जाने की इसके अंदर आसार काफी बन जाएंगे। तो दोस्तों अगर अब ये मैंने पोजिशनल पॉइंट ऑफ व्यू से बताया, किसी को इंट्राडे पॉइंट ऑफ व्यू से इसके अंदर वर्क करना है तो 392 के ऊपर हमें इंट्राडे के अंदर भी एक मूव जरूर दिखाई देगी। इसके अंदर हम 392 के ऊपर 400 और 410 तक के इंट्राडे के अंदर लेवल एक्सपेक्ट कर सकते हैं। बट इसके अंदर जो हमारा एसएल होगा अब वो हमें कम करना होगा, बिकॉज इंट्राडे के मूव के हिसाब से हम इसके अंदर जो एसएल रखेंगे वो टाइम पे वो अराउंड 390 का होगा। ओके, तो दोस्तों अब जो लास्ट काउंटर है ये कैश काउंटर है, ये है असाई ग्लास इंडिया का। दोस्तों इसके अंदर एक बहुत ही अच्छा कप एंड हैंडल पैटर्न बना है और कप एंड हैंडल के साथ आज हमें एक वॉल्यूम भी ट्रिगर मिल रहा है। अगर आप इसका वॉल्यूम देखोगे तो वॉल्यूम के अंदर भी काफी इंटरेस्ट है। ओके, सो अब असाई ग्लास इंडिया के अंदर हम intraday as well as positional, okay again ये भी काउंटर के अंदर दोनों ही हम प्ले आउट कर सकते हैं। अब अगर हम इसका price action गौर से देखें, जहां पे इसने कंसोलिडेट किया था, जिस रेंज पे मैंने सर्कल मार्क किया है, सेम उसी टाइप का कंसोलिडेशन हमें नेक्स्ट एंड मतलब कप के हैंडल पे भी नजर आया है। और उसके बाद आज के दिन जो ये ब्रेकआउट कैंडल मिली है, इससे एक क्लियर एक संकेत मिल रहे हैं price action पे कि यहाँ पे जो बेयर्स हैं अब वो हार चुके हैं और बुल्स की जो तेजी है यहाँ पे अब आगे बन सकती है। इस वजह से कल के सेशन के अंदर 630 के ऊपर अगर ये काउंटर निकलता है तो इसके अंदर intraday as well as positional both position generate हो सकती है, जिसके अंदर जो इंट्राडे के हिसाब से एसएल रहेगा वो रहेगा नियर अराउंड आज जहाँ पे ये काउंटर क्लोज हुआ है, एंड पोजिशनल के लिए ये जो कैंडल का लो है वहां पे एसएल होंगे। अब इंट्राडे के टारगेट के हिसाब से 650 and 680 is the level to watch for, and positional के लिए काफी बड़े टारगेट्स आते हैं इसके अंदर। कप का जो डेप्थ है वो लिया जाता है एज अ टारगेट, बट मैं आपको first positional target comes around near 700 and next comes around 780। Okay, तो ये दो लेवल के हिसाब से इसके अंदर वर्क किया जा सकता है, दोनों ही लेवल के हिसाब से। और एक काउंटर प्योर इंट्राडे, दो counter intraday as well as positional इसके ऊपर आप देख सकते हैं, आपकी एनालिसिस भी कर सकते हैं। दोस्तों मैं आशा करता हूं आपको आज का ये एपिसोड पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है तो ज़रूर लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ। और जिन व्यूअर्स ने Chartmojo का चैनल फर्स्ट टाइम डिस्कवर किया है दोस्तों सब्सक्राइब करना ना भूलें। Till then take care, I will meet you in the next episode.